आज हम लोग शुरू कर रहे हैं जो प्रश्नावली जो है कि 1.2 का प्रश्न नंबर एक से जो है कि आपके जो है तीन तक के प्रश्नों का सोल्यूशन इस वीडियो में कराया जाएगा। और हाँ, अभी तक इस प्रश्नावली के जो है बेसिक चीज़ों को आप नहीं समझ पाए हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं, या हमारे प्ले लिस्ट में जाइएगा। प्ले लिस्ट में जो है प्रत्येक दिन का वीडियो आपका सेव किया जा रहा है, वहाँ से जो है कि अपडेट वाइज वीडियो आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स बात करते हैं प्रश्नावली जो है कि 1.2 में, ठीक है। वन पॉइंट टू में हम लोग पिछले वाले वीडियो में कुछ बेसिक चीज़ें समझे थे और फार्मूला को देखा गया था कि फार्मूला कौन-कौन सा आपका उपयोग में लाया जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग बात करते हैं, पहले तो आपको बताया गया था कि माध्य यदि ए और बी यदि दो संख्याएँ आपकी दी गई हैं और उनके बीच यदि इनके बीच का यदि माध्य निकालना हो तो आप कैसे फाइंड करने के करेंगे, जो है कि माध्य कैसे निकाला जाता है। तो फार्मूला आपका माध्य के माध्य जो है कि ए एम बराबर हुआ था, एम बराबर यानी समांतर माध्य एम बराबर हुआ था A plus B divide by कितना दो। जो दो संख्याएँ आपकी दी रहेंगी दोनों संख्याओं को ऐड कर देना है और उसको दो से डिवाइड कर देना है, तो आपका पता हो जाएगा समांतर माध्य, यानी कि दो संख्याओं का समांतर माध्य कैसे निकाला जाता है। ठीक है, तो पढ़ चुके हैं पिछले वाले वीडियो में हम लोग। और ये भी पढ़ा गया था कि यदि दो संख्याएँ दी गई है उनके बीच यदि चार समांतर माध्य, पांच समांतर माध्य, छह समांतर माध्य डिफाइन किया जाता है, ये तो आपका है एक समांतर माध्य के लिए यदि एक निकालना होगा तो, यानी कि एक समांतर यदि माध्य निकालना होगा आपको, तो आपका फार्मूला कहता है कि ए एम बराबर होता है A plus B by two, यदि आपको एगो निकालना होगा तब, यानी कि सिर्फ समांतर माध्य पूछता है तो। और यदि इनके ए और बी के बीच यदि आपके चार समांतर माध्य, पांच समांतर माध्य या एन समांतर माध्य पूछता है तो आप तुरंत फार्मूला लगाएंगे। एन समांतर माध्य के लिए फार्मूला होता है ये x one plus x one is equal to A plus D, x two is equal to A plus two D, x three is equal to A plus three D, x four is equal to A plus four D, x five is equal to A plus five D, और यहाँ से एक्स सिक्स बराबर हो जाए ए प्लस सिक्स डी। इसके बाद यदि एन तक हम लोग पहुंचता है तो एक्स एन बराबर हो जाएगा A plus N minus one into D. इतना ठीक है। तो मेरे प्रिय छात्रों ये रहा आपका जो है कि एन समांतर माध्यों का फार्मूला। तो जैसे चार समांतर माध्य पूछेगा तो यहाँ तक चलेंगे, पांच समांतर माध्य पूछेगा तो यहाँ तक चलेंगे, तीन समांतर माध्य पूछेगा तो यहाँ तक का फार्मूला लगाएंगे, ठीक है। लेकिन ये समांतर माध्य है उनके बीच निकालने के लिए आपको सबसे पहले प्रथम पद पता होना चाहिए। तो प्रथम पद यदि जैसे मान लीजिए ए और बी दो संख्याएं हैं तो पहला जो वैल्यू होगा वो प्रथम पद होता है और सार्व अंतर चाहिए। और हाँ, सार्व अंतर निकालने के लिए आपका फार्मूला डी बराबर होता है B minus one, B minus A बटा में एन प्लस वन, जहां पर आपको ये समझना है कि ए और बी तो आपकी दो संख्याएं जो दी रहेंगी वो रहेगा, और एन जो है जितनी समांतर माध्य आपको निकालना है उनके बीच यदि पांच समांतर माध्य निकालना है तो एन की जगह पांच रखेंगे, यदि आपको चार समांतर माध्य निकालना है तो एन की जगह पर कितना रखेंगे, चार रखेंगे। तो ये सब चीजें हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं। आगे बढ़ते हैं।
अब इनके ए और बी दो संख्याएँ दी गई हों तो उनके बीच एन समांतर माध्यों का योग, यानी कि दो संख्या जैसे मान दो और आठ के बीच जो है दो समांतर माध्यों का योग आपका कितना होगा, वैसे फाइंड करना होगा। तो आपका फार्मूला कहता है कि यदि दो राशियों के बीच यदि एन को समांतर माध्यों का योग निकालना है तो फार्मूला कहता है कि समांतर माध्यों का योग आपका होता है एन गुणे होता है A plus B by two. ये आपका फार्मूला था योग के लिए। जैसे चार समांतर माध्यों का योग निकालना है तो एन की जगह पर चार हो जाएगा और ए और बी जो संख्याएं दी रहेंगी यानी कि जिन जिन के बीच निकालना है वो आपका ए और बी का मान एगो ए का हो जाएगा दूसरा बी का, डिवाइड बाई टू। तो ये रहा फ्रेंड्स एन समांतर माध्यों का योग निकालने के लिए। तो उम्मीद हुई फ्रेंड्स ये जो भी मैं बताया हूँ आपको अच्छी तरह समझ में आ गया है। और हाँ, अभी तक पिछले वाले वीडियो को आप नहीं देख पाए हैं तो पहले जाइए पिछले वाले, पिछले वाले वीडियो को जो है कि देखिए, इसके बाद जो है कि आपको हर एक चीज़ें समझ में आती रहेंगी। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन का सोल्यूशन कि क्वेश्चन नंबर वन का सोल्यूशन क्या आपका है। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। इतना जब समझ में आपको आ गया तो आगे क्या करना है पहले देखिए, ठीक है। देखिए सिर्फ आपको फार्मूला याद रखना है, फार्मूला याद रहता है ना तो आपको लगाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगा। ये नहीं है कि फार्मूला याद ही नहीं है आप सोचेंगे कि आपको समझ में आ जाए तो ये तो भैया होगा आपसे नहीं, क्योंकि जब तक फार्मूला आप याद रखेंगे नहीं तब तक आप जो है प्रश्नों का सॉल्यूशन कर नहीं पाएंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले आप बेसिक चीज़ों को समझ लीजिए, इसके बाद जो है कि आप प्रश्नों का सॉल्यूशन देख सकते हैं। और हाँ, बेसिक वाले चीज़ों यानी पिछले वाले वीडियो में हम सब कुछ बताए थे बेसिक चीज़ें कि क्या आपका यानी कि कौन सा फार्मूला आप कब उपयोग में लाएंगे, ताकि हर एक चीज़ें आपको समझ में आते रहें। देखिए पहले भी मैं प्रश्नावली स्टार्ट करने से पहले जो है कि हम आपको जो है सबसे पहले बेसिक चीज़ें समझाते हैं, उससे जो रिलेटेड होता है, ताकि आपको अच्छी तरह से प्रत्येक प्रश्नों का सोल्यूशन आ जाए। तो ये वो प्रश्नावली 1.2 रही। और इसके बाद शुरू करते हैं प्रश्न नंबर वन, ठीक है। और हाँ, इसमें प्रश्न नंबर वन तो शुरू हो रहा है, लेकिन इसमें कई दिया है, ए में दिया है और बी में दिया है, ठीक है। तो प्रश्न नंबर वन का ए का आपका पहला है, प्रश्न नंबर एक तो ठीक है, लेकिन ए में पहला, ए में चौथा क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन का हम सॉल्यूशन कराएंगे, ठीक है ना। तो अब देखिएगा क्या कह रहा है, सब कुछ आपको तो याद ही होगा, फार्मूला भी याद होगा, तो समझने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब ये कह रहा है ना कि निम्नलिखित के समांतर माध्य यानी कि एम बताइए। तो समांतर माध्य का फार्मूला पता है ना, समांतर माध्य एम बराबर होता है का ए प्लस बी बटा में कितना होता है दो। समांतर माध्य ए, समांतर माध्य एम बराबर होता है ए प्लस बी बटा में कितना दो, यही ना होता है फार्मूला। आपसे क्वेश्चन में दिया है, पहला दे रखा है कि दो और अठारह, दो और कितना अठारह, और दो और अठारह का समांतर माध्य निकालना है तो बस फार्मूले पर रख दीजिए। भाई पहला वैल्यू ए का होता है, दूसरा वैल्यू बी का, यानी कि हल आप करेंगे ना तो ऐसे लिखेंगे कि ए बराबर दो मिला, बी बराबर कितना मिला अठारह। हाँ एक बात याद रखिएगा, जो ए का वैल्यू होता है वह प्रथम पद को भी इंडिकेट करता है, लेकिन हम लोग यहाँ पर प्रथम पद, पद से मतलब है नहीं, ठीक ना। तो यहाँ पर ए एम बराबर समांतर माध्य ए एम बराबर हो जाएगा, फार्मूला कहता है कि ए प्लस बी बटा में कितना होता है दो, ए का वैल्यू दो हो गया प्लस बी का वैल्यू अठारह हो गया बटा में दो, अठारह और दो कितना हो जाएगा बीस बटा में दो, और दो से बीस को कटा दीजिए कितना हो जाएगा दस, यानी कि ये रहा का। यानी कि मेरे प्रिय छात्रों आपसे यदि पूछा जाता है कि दो और अठारह के बीच आपका समांतर माध्य कौन सा है तो आप तुरंत फाइंड कर लेंगे आपका कितना होगा दस। ये तो आपको समझ में आ गया है, ठीक है, कि दो और अठारह के बीच जो है समांतर माध्य यदि निकाला जाए दो और अठारह के बीच का तो आपका हो जाएगा कितना दस। ये कंफर्म हुआ। अब इसके बाद दूसरे पे चलते हैं, पहले यानी ए का दूसरा देखिए, ए का दूसरा अब क्या क्या पूछ रहा है आगे, कह रहा है कि आठ और माइनस बीस, दूसरा दे रखा है आठ और क्या माइनस बीस का समांतर माध्य आपको निकालना है इसका बिना, तो समांतर माध्य सेम वही फार्मूला, आपका ए बराबर निकला है आठ, बी बराबर निकला है माइनस बीस, और समांतर माध्य कहता है कि ए एम बराबर होता है ए प्लस बी बटा में कितना दो, तो ए का वैल्यू आठ है या बी का वैल्यू माइनस बीस है बटा में दो, और अठा बीस में से अठा आठ घटाइए तो बारह हो जाएगा, माइनस बारह बटा में दो और दो छके बारह, यानी कि माइनस कितना हो जाएगा छः। इतना क्लियर है, यानी कि ये रहा आपका आंसर माइनस कितना छः, ठीक है ना। अब इतना तो क्लियर हुआ ना। अब आगे बढ़िए, इसके बाद ए का ये दूसरा था ना, यहाँ पहला ही रह गया, कोई दिक्कत नहीं, बना लेंगे। ये आपका अब दूसरा सूत्र, तीसरा, तीसरा कह रहा है कि यक्स स्क्वायर, देखिए बहुत ही सिंपल है, ये घबराइएगा मत कि यक्स वाई में आ गया तो कैसे होगा। अब इसमें देखिए सेम प्रोसेस आपका ऐसे ही, मैं इसको हटा दे रहा हूं और इसको हटा दे रहा हूं, ठीक है ना। अब देखिए कह रहा है कि यक्स प्लस वाई का स्क्वायर, एक्स प्लस वाई का क्या स्क्वायर, और दूसरा दे रखा है एक्स माइनस वाई का स्क्वायर, एक्स माइनस वाई का क्या स्क्वायर, ठीक है। तो ए का मान आपका है यक्स प्लस वाई का पावर कितना दो, आप बी का वैल्यू हाई किसका वैल्यू है बी का, ठीक है ना, हाई तो आपका ए का हो गया, अब बी का वैल्यू हो गया बी बराबर हो जाएगा यक्स माइनस वाई का क्या स्क्वायर। इतना क्लियर है ना। तो इसके बाद करना क्या है, बस उसी में रखिए, फटाक से क्या कर दीजिए हल कर दीजिए। देखिए तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ए का वैल्यू है यक्स प्लस वाई का घात कितना दो, प्लस बी का वैल्यू कितना है, तो बी का वैल्यू है आपका यक्स माइनस वाई के सर पे कितना दो बाटा में कितना दो, हल कीजिएगा।
यक्स का स्क्वायर प्लस वाई का square plus two x y plus x का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर माइनस होता है टू एक्स वाई। अब बाटा में आपका कितना हो जाएगा? टू। अब देखिए कहाँ से आया है, देखिए मैंने फार्मूला दो लागू किया है, दो ए प्लस बी के होल स्क्वायर वाला फार्मूला लागू किया गया है, A square plus two A B होता है, हाँ प्लस क्या बी का स्क्वायर। वास्तव में फार्मूला तो हाई होता है ना, लेकिन आपको हम लोग को याद रखने के लिए इजी तरीके से याद कर रख लेंगे, हम लोग ऐसे पढ़ते A square plus B square plus कितना होता है टू ए बी। वास्तव में फार्मूला ये हो, फार्मूला जो अभी लिखे थे ना वो होता है, लेकिन याद रखने के लिए हम लोग ऐसे सजा कर लिख देते। अब ये हो जाएगा ए माइनस बी का वैसे ही आपका हो जाएगा A square plus B square minus two A B. अब फार्मूला वास्तव में होता क्या है, A square minus two A B होता है प्लस बी का स्क्वायर, ठीक है, समझिएगा। तो ये आपका हो गया, तो इससे ये क्या होगा, कट जाएगा। एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर आपका कितना हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर होगा, वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर कितना हो जाएगा, two y square, divide by कितना ले लो, दो। दोनों में कॉमन देखिए, दो कॉमन है तो यह हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस क्या वाई स्क्वायर डिवाइड बाई ले लो दो, दो से दो क्या होगा कट जाए, यानी एक्स स्क्वायर प्लस क्या वाई स्क्वायर, ये रहा आपका क्या। तो उम्मीद होगी मेरे प्रिय छात्रों ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया है कि कैसे जो है सॉल्यूशन कराया जा रहा है, ठीक है। तो ये आपका हुआ x square plus y square, जो मध्य पद निकालेंगे आप इसका और इसका मध्य पद निकालेंगे ना, तो आपका हुआ एक्स स्क्वायर प्लस कितना वाई स्क्वायर। इतना क्लियर है। अब हाँ, इसके बाद लेकर चलता हूं मैं बी का पहला क्वेश्चन। बी का पहला क्वेश्चन जरा गौर से आप ध्यान दीजिएगा कैसे आपका हल कराया जा रहा है। बी का पहला क्वेश्चन, चलिए आते हैं फ्रेंड्स बी के पहले क्वेश्चन की तरफ। बी का पहला क्वेश्चन देखिए, ये सभी चीजें समझ में आ गई ना। अब पहला क्वेश्चन बी के क्या कह रहा है वो देखिए, बी के पहला क्वेश्चन में कह रहे तीन और अठारह के बीच चार समांतर माध्य। अब चार को समांतर माध्य निकालना है ना, अब इनके बीच चार समांतर माध्य निकालना है, तो पहले ही मैं बताया हूं ना स्टार्टिंग पीरियड में ही कि चार को समांतर माध्य निकालना होगा, तो एक्स वन बराबर A plus D, X two बराबर हो जाएगा आपका क्या A plus two D, X three बराबर हो जाएगा एक्स प्लस नहीं sorry A plus three D हो जाएगा। ऐसे ही तो आपको फाइंड करना है, ठीक ना। फार्मूला पहले भी हम बता, बता चुके हैं ना, तो इसको पहले हटा दीजिए। आप कगो निकालना है पहले वो देखिए चार गो ना, और किसके किसके बीच निकालना है पहले रख लूं यहाँ पे। हाँ तो आपको निकालना है किसके किसके बीच, तीन और अठारह के बीच। देखिए तीन और किसके बीच, अठारह के बीच। हाँ तो आप देखिएगा ध्यान से समझिएगा, ठीक ना। तो ए में फार्मूला होता है चार गो निकालना, अभी यन, यन समांतर माध्यम के लिए निकाले थे ना, इनके बीच यन समांतर माध्य फार्मूला कहता है चार गो निकालना है ना, तो चार समांतर माध्य, तो चार समांतर माध्य निकालना होगा तो क्या क्या चाहिए, देखिए यक्स वन बराबर हो जाएगा ए प्लस डी, ठीक ना, इतना चाहिए। एक्स टू बराबर हो जाएगा A plus two D, X three बराबर हो जाएगा A plus three D, X four बराबर हो जाएगा A plus four D, X five बराबर हो जाएगा, नहीं चार निकालना है ना, तो इतना तक, यानी कि इतना तक हम लोगों को फाइंड करना होगा। आज सबसे पहले तीन और अठारह के बीच निकालने के लिए चार समांतर माध्य सबसे पहले आपको ए चाहिए, तो भाई ए तो पता ही हो जाएगा। इसमें देखिए क्या क्या मिला है, इसको अब हटाते हैं हम, ठीक ना। ए चाहिए तो ए का वैल्यू तीन है, बी चाहिए तो बी का मान कितना है अठारह। तो हमको चार समांतर माध्य निकालने के लिए ए चाहिए, तो ए का तो मान पता है ना। इसके बाद डी चाहिए, लेकिन डी हम लोग को पता नहीं है, जहां पर डी सार्वंतर इंडिकेट करता है ना, और सार्वंतर निकालने के लिए हम फार्मूला निकाले थे। फार्मूले का जो है कि निगमन भी किया गया था कि डी बराबर कैसे आपका फार्मूला निकलेगा, वहां पे आप देखे होंगे पहला इसका जो है कि पिछले वाला वीडियो तो आपको समझ में आ गया होगा। सार्व अंतर डी निकालना होता है तो सार्व अंतर डी बराबर फार्मूला कहता है क्या, मैं एक बार और लिखता हूं भाई। डी बराबर कहता है कि बी माइनस ए बटा में यन प्लस कितना वन। आप सोच रहे होंगे कि यन बराबर का है, आ यन बराबर है माध्यमों की क्या संख्या, समांतर माध्यमों की संख्या। तो कगो समांतर माध्य निकालना है, चार गो ना, और चार गो निकालना है तो हेमे हो जाएगा यन बराबर कितना चार, यानी कि समांतर माध्य कगो निकालना है चार गो, ठीक है। तो अब देखिए सब कुछ तो हम यहाँ पर लिख दिए हैं, और सब कुछ लिख दिए तो अब तो आसानी से निकाल लेंगे ना। चलिए तो चार गो निकालना है तो देखिएगा कह रहा है कि तीन और अठारह के बीच चार समांतर माध्य यानी एम बताइए कितना होगा। तो सबसे पहले तो ए, तो ए का तो मान हम लोग को पता हो गया। अब डी निकाल लीजिए, डी डी बराबर होता है फार्मूला बी माइनस ए बटा में एन प्लस कितना वन। अब निकालिएगा जरा, तो बी का वैल्यू कितना है अठारह और माइनस ए का वैल्यू कितना है तीन, और एन नंबर कितने हैं, कगो समांतर माध्य निकालना है चार गो ना, तो हेजा हो जाएगा चार प्लस वन, आ अठारह गो में से तीन गो घटाओ तो पंद्रह हो जाएगा, हाई हो जाएगा चार एगो पाँच गो, आ पाँच ये कितना पंद्रह, पाँच ये कितना पंद्रह, ठीक ना। अरे है डिग्री कैसे चला गया भाई, यानी कि जो अरे अरे पंद्रह कैसे हो गया, पाँच ये पंद्रह तीन ना, यानी कि डी बराबर जो है निकल गया कितना, इतना समझ में आया ना, डी बराबर तीन तो आ गया। हाँ लेकिन दो तरीके से आप निकाल सकते हैं, समझिएगा। हाई तो प्रथम पद का काम करता है, हाई अंतिम यानी कि हाई अंत वाला है तो ये अंतिम पद काम करता है। एक और ही फार्मूला था आपके बुकिया में जैसे हल किया है, आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, यल बराबर होता है A plus N minus one into का डी।
ठीक ना, ऐसे निकाल सकते हैं, लेकिन है बहुत डिफरेंट है, यानी बहुत ही टेढ़ा मेढ़ा है, इससे निकालिएगा मत, ठीक ना, इससे निकालिएगा मत, बहुत टेढ़ा है। और टेढ़ा क्यों है समझिए, है जो नंबर होता है वहाँ पद अंतिमा पद है ना, अंतिमा पद एल बराबर होता है A plus N minus one into D. तो अब जो नंबर होगा ये आपसे पूछता है कि टोटल नंबर बताइएगा, टोटल नंबर, तो हे में यल बराबर आप अठारह रखेंगे, अंतिमा पद का अठारह काम करेगा, और सार मतलब डी निकालना है, आई ए का वैल्यू जो है कि तीन काम करेगा। अब बात है आपको नंबर पकड़ना है कि नंबर कितना रखेंगे, तो एक बीचवा में चार गो निकालना है ना, चार समांतर माध्य निकालना है, आ एगो इधरिया है एगो इधरिया, चार गो आ दू गो कगो हुआ छह गो। तो अब भेजा, अब कुल नंबर आपका कितना रखेंगे आप, नंबर बराबर छह गो रखेंगे। आई बहुत पहाड़ हो जाता है, इसी से मत लगाइएगा, इसी से आप लोग लगाइएगा, ठीक ना। हाई थोड़ा इजी होता है, ये बहुत टेढ़ा होता है तो इसको छोड़ दीजिए, इससे कोई मतलब है नहीं। आज समझ में आता है तो इससे भी आप लोग हल कर सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए सब कुछ मैंने रख दिया हुआ है ताकि आपको अच्छी तरह से हर एक चीज समझ में आए। डी निकालने के लिए फार्मूला तब तक लगाएंगे तब तो इस फार्मूले से फटाक से आप निकाल लेंगे, ठीक है ना, आज आसान है ये। तो डी बराबर तीन हो गया। अब चार समांतर माध्य का लिखेंगे, चार समांतर माध्य यहीं पे निकाल देंगे, यहीं पे निकाल दीजिए। तो चार समांतर माध्य आपका हो जाएगा ए, ए का वैल्यू तीन है, आप प्लस डी का मान कितना निकला है तीन, तो तीन तीन को हो जाएगा छह गो। यहाँ पर देखिए तीन आ प्लस डी की जगह पर तीन, तीन दूनी के छह, छह तीन कितना नौ, फिर यहाँ पर हो जाएगा तीन प्लस आ तीन तीन के कितना नौ, बराबर नौ तीन कितना हो जाएगा बारह, चार तीन है बारह, यानी कि तीन प्लस चार, तीन चौको बारह, यानी कि बारह तीन कितना हो जाएगा पंद्रह। आ समांतर माध्य चार गो समांतर माध्य पूछ रहा था, तो चार गो समांतर माध्य क्या क्या हो गया, छह हो गया, नौ हो गया, बारह हो गया और कितना हो गया पंद्रह, यानी कि छह नौ बारह और कितना पंद्रह, ये रहा आपका क्या आंसर, यानी कि चार गो ये रहा समांतर माध्य। फटाक से उसी फार्मूला पर हमने निकाल लिए, ठीक ना। तो यहाँ पर फिर आप उसको यानी इस फार्मूले को उठा करके यहाँ पर रख करके आप अलग से निकाल लेंगे, ठीक है। तो ये चीजें आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई फ्रेंड्स, ठीक, ठीक है। और हाँ, वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते जाएं। हाँ, अब आगे देखिएगा बी के दूसरे नंबर में आपसे क्या पूछ रहा है। बी के जो है कि दूसरे नंबर में दो चीजें पूछा है, कितनी चीजें पूछा है दो। एक तो अब आपको छह गो समांतर माध्य निकालना होगा, अभी तो चार गो निकालना था ना, आहे में अब को निकालना है छह गो, तो छह गो निकालना होगा तब तो और आगे बढ़ जाएगा ना। अब ये छह गो निकालना है, सारा अंतर वाला फार्मूला याद रखेगा, छह गो निकालना है तो हाई हो जाएगा यक्स का गो पांच गो A plus five D, high हो जाएगा यक्स छह गो तो ए प्लस छह डी, ठीक ना। अब मैं इसको हटा दे रहा हूँ, कहा कि अब जो है हम लोग को निकालना है छह गो निकालना है, तो फार्मूला में रख दिया यहाँ पे छह गो निकालने के लिए। इसके अब पहले डी निकालना है उसी तरह से, तो आसानी से उसमें रख करके हम लोग निकाल सकते हैं, ठीक है।
तो इतना कर ले तो सब कुछ जरा याद रखिएगा, एक बार मैं आपको फिर लेकर चलता हूँ, ठीक है। अब यहाँ से हटा दे रहे हैं, अब क्या क्या निकालना है, ये तो डी ऐसे ही रहेगा, डी को छोड़िएगा ऐसे, ठीक है ना, सब कुछ वही है, सिर्फ आपको क्या निकालना है, छह गो निकालना है ना, इसमें नंबर ऑफ बी और इस सॉरी ए हट गया, ठीक है ना, बी वैसे रहेगा, बी वैसे रहेगा, ए। तो अब किसके किसके बीच पूछ रहा है, जरा गौर से समझ लीजिए। कह रहा है कि पांच और माइनस नौ के बीच, एगो पांच है या एगो कितना है माइनस नौ, तो दिया है क्या, ए बराबर पांच मिल जाएगा, बी बराबर माइनस नौ, नंबर की बात है ना, तो नंबर कितना हो जाएगा अब, यानी कि कगो समांतर माध्य निकालना है, नंबर है, समांतर माध्य की संख्या कगो निकालना है, छह गो ना, तो आई हो जाएगा छह, आ हैजा भी कर दीजिए कितना, छह समांतर माध्य के लिए हाई फार्मूला। लेकिन हाँ एक चीज इसमें बढ़ा दिया गया है, कह रहे कि इन समांतर माध्यों का योग, और हाँ समांतर माध्यों का योग ना, तो अब यहां पर लिखेंगे आप छह समांतर माध्यों का योग का योग, तो छह समांतर माध्यों का योग निकालना है ना, तो यन समांतर माध्यों के लिए देखिए यहां पर मैं कर दे रहा हूं, यन समांतर माध्य का योग का फार्मूला कहता है कि यन गुणे होता है A plus B, sorry D हो गया, ए प्लस बी बटा में कितना दो, हाई योगफल का क्या है फार्मूला है, ठीक ना, यानी कि यन समांतर माध्य का निकालना, यानी पांच गो निकालना होगा तो यन की जगह पांच, छह गो का निकालना होगा तो यन की जगह पर छह गो, ठीक ना। अब इसमें देखिए इतना तो क्लियर हुआ, ए का तो वैल्यू हम लोग फाइंड कर चुके हैं। इसके बाद हम निकालते हैं कि इसका डी का मान, तो रखिए बी की जगह पर आपका कितना है माइनस नौ है, और माइनस ए की जगह पर पांच है, और बटा में नंबर कितने हैं छह गो, आई है एक गो, ठीक है ना। और नौ आ पांच कितना चौदह बाटा में कितना छह गो और एगो सात गो, घटा दीजिए सात दूनी के चौदह माइनस कितना दो, यानी कि डी का जो वैल्यू है आपका कितना हो गया माइनस दो। और निकालना है कगो समांतर माध्य छह गो ना, और छह गो समांतर माध्य निकालेंगे तो हे पर आ जाइए, इसको उठाकर आप इसके नीचे रख लेंगे, ठीक है। छह समांतर माध्य के लिए फार्मूला यहाँ पर रख लेंगे, यहाँ पर मुझे लिखना ना पड़े इसलिए मैं यहीं पे सोल्यूशन करा दे रहा हूँ, ठीक है। ए तो ए का वैल्यू कितना है पाँच प्लस डी कितना है माइनस दो, माइनस दो, यानी पांच में से दो घटाएंगे तीन हो जाएगा। इसमें आ जाइए अब ए की जगह पर पांच आ डी की जगह पर माइनस दो ना, डी का मान कितना है भाई माइनस दो है, तो पांच दूनी के दस माइनस दस हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा माइनस पांच। फिर इसमें आइए पांच आ दो तीन छः माइनस छः हो जाएगा, माइनस दो से गुणा करेंगे तो आ घटेगा तो कितना हो जाएगा माइनस एक। फिर यहाँ पर आ जाइए पांच माइनस दो चौके आठ, यानी कि माइनस कितना आठ, तो ये हो जाएगा माइनस तीन। क्लियर है ना। अब ये आपका हो जाएगा पांच माइनस दो पाँचे दस, दस हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस पाँच।
ठीक है, यहाँ पे मिस्टेक है, डी का मान दो है, दो दूनी का चार नहीं, यहाँ पे होगा चार, तो हाई कितना हो जाएगा एक, ठीक है, प्लस एक। यहाँ पर मैंने पांच रख दिया था डी का मान। अब यहाँ पर देखिए पांच दूनी के दस हो गया तो माइनस पांच हो गया, यहाँ पर हो जाएगा पांच माइनस दो छके बारह, माइनस बारह बराबर कितना हो जाएगा माइनस सात। तो ये रहा आपका ना तीन एक माइनस एक माइनस तीन माइनस पांच और कितना माइनस सात। तो ये रहा आपके छह समांतर माध्य आपके मिल गए, तीन एक माइनस एक माइनस तीन माइनस पांच माइनस कितना सात। ये रहा मेरे प्रिय छात्रों आपका आंसर। अभी तो छह समांतर माध्य ये फाइंड हुआ ना, अब ये कह रहा है छह जो है कि जो समांतर माध्य आप निकाल रहे हैं उनका जरा योग निकालिए। तो योग के लिए फार्मूला क्या होता है, छह समांतर माध्यों का योग। यहां पर लिखेंगे छह, छह समांतर, छह समांतर माध्यों का योग, माध्यों का योग। तो छह समांतर माध्यों का योग फार्मूला पहले रख लीजिए। फार्मूला कहता है कि नंबर गुणे ए या प्लस कितना बी डिवाइड बाई कितना कर दो दो। तो नंबर कितने हैं छह गो गुणे, अब बी कितना है, ए और बी कितना है, तो ए और बी यानी ए आपके पांच है और बी आपके नौ है, बाटा में दो, दो तीन छह, तीन हो गया, यानी कि तीन गुणे आपका कितना हो गया, नौ गो में से पांच को घटा दीजिए माइनस चार को, यानी चार तीन है बारह, यानी कि माइनस कितना हो गया बारह। योगफल माइनस बारह हो गया ना, योगफल आपका जो है माइनस बारह हो गया। और जो समांतर माध्य छह समांतर माध्य तीन एक माइनस एक और माइनस तीन, तीन एक माइनस एक माइनस तीन माइनस पांच और माइनस कितना सात। तो उम्मीद होगी फ्रेंड्स ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया है। और हाँ आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर इसका बी का जो तीसरा है, बी का तीसरा में आपको अब चार निकालना है। बी के तीसरे में कितने निकालना है, चार समांतर माध्य निकालना है और उनका भी क्या निकालना है योग। तो सेम प्रोसेस है, अब चार को निकालना है ना, तो चार को निकालना है तो मैं इसको हटा दे रहा हूँ, ठीक है। इसमें आपके कितने फाइंड किए जा रहे हैं, इसमें आपके छह को निकाले गए थे ना, तो अब बात कर रहा है अगले में कह रहा है कि अब छह गो नहीं चाहिए, क गो चाहिए चार गो। तो चार गो के लिए फार्मूला तब तो हाई हो जाएगा और योगफल का वही फार्मूला रहेगा। अब यहाँ पर छह गो की जगह पर न करके क गो निकालना है चार गो, और चार गो का चार समांतर माध्यम का योग भी फाइंड करना है। तो यही सब मैं सिर्फ हटा दे रहा हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए। इसमें भी देखिए मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, सेम आपका प्रोसेस वही चलेगा, ठीक है। उसी तरह से डी भी फाइंड किया जाएगा, उसी तरह से ए भी फाइंड किया जाएगा, लेकिन उसी तरह से नंबर नहीं फाइंड किया जाएगा। नंबर चेंज हो गया, नंबर चार है, नंबर कितने हैं आपके चार, लेकिन ए और बी का वैल्यू भी चेंज हुआ है। ए और बी का वैल्यू यानी कि बी के तीसरे में, बी के तीसरे में कह रहा है कि माइनस एक तथा नौ, माइनस एक तथा कितना? नौ। ए बराबर माइनस एक हो जाएगा, बी बराबर कितना हो जाएगा? नौ। नंबर आप कितने हैं? चार। कोई दिक्कत है? ये सभी चीजें समझ में आ रही है ना? कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। और हाँ, वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, एक बार जरूर कर दीजिएगा लाइक लाइक शेयर। तो चलिए यहाँ पर आते हैं, हम लोग पहुंचते हैं अपने टॉपिक पे। ये तो हम लोग अभी जो सोल्यूशन किए ना वैसे सेम प्रोसेस होगा, आप खुद सोल्यूशन कर सकते हैं, मुझे करने की जरूरत नहीं, लेकिन मैं एक बार कर देता हूँ फिर। अब बी का वैल्यू कितना है? नौ, माइनस है, ए का वैल्यू माइनस वन है तो माइनस माइनस प्लस कर देगा, डिवाइड बाई नंबर आप कितने हैं? चार प्लस वन, नौ और एक कितना? दस बटा में चार एक कितना? पाँच, पाँच दूनी के दस। डी बराबर कितना निकला? दो। बोलिएगा, ये आपको कंफर्म हो रहा है ना, डी बराबर कितना हुआ आपके दो हो गए। अब समांतर माध्य पे आ जाइए, तो समांतर माध्य यहां से मैं फाइंड कर लेना हूं। ए का, ए का वैल्यू क्या रख, निकला है? माइनस वन, इसमें हर जगह माइनस वन मैं कर देना हूं अपन, ठीक है ना। इसके बाद डी का मान रखिए, डी का मान दो है तो यहाँ पर हो जाएगा प्लस दो, और घटेगा तो एक हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा प्लस दो दूनी के चार हो जाएगा, और ये घटेगा तो आपका तीन हो जाएगा, यहाँ पर तीन आ, दो तीन छः, डी का मान दो है ना, दो रखेंगे तो तीन से मल्टीप्लाई, दो तीन छः यानी कि प्लस कितना छः, आइए घटेगा तो पाँच, हे में आ जाए दो चौके आठ, आइए घटेगा तो कितना हो जाएगा सात। ये रहा मेरे प्रिय छात्रों आपके जो है कि चार समांतर माध्य निकल गए, एक तीन पाँच सात, एक तीन पाँच सात, ठीक है। तो समांतर माध्य आपके हो जाएंगे एक तीन पाँच और कितना सात। ये रहा आपका क्या आंसर। इतना तो कंफर्म हुआ। अब ये क्या पूछ रहा था, कह रहा था कि तथा उनका योग निकालें, जो चार समांतर माध्य है ना इनका क्या निकालिएगा, योग भी निकाल कर बताइएगा कि योग आपके कितने आ रहे हैं। तो चार समांतर माध्यों का योग, नंबर टोटल कितने हैं आपके चार, और ए का मान कितना है आपका माइनस वन है ना, आप प्लस बी का वैल्यू कितना दे रखा है नौ, आप बाटा में ले लीजिए दो, कटा दीजिए दो दूनी के चार, तो ये आपका हो जाएगा दो गुणे नगो में से एगो घटा दीजिए कगो होगा आठ होगा, आठ दूनी कगो हो जाएगा सोलह। यानी कि चार समांतर माध्यों का योग आप फाइंड करते हैं तो आपका हो जाएगा सोलह। उम्मीद होगी फ्रेंड्स ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ रहा है, ठीक है। जो भी मैं क्वेश्चन इस वीडियो में कराया हूँ आपको अच्छी तरह से हर एक चीज़ समझ में आ रही होंगी। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर बी का तीसरे का सोल्यूशन रहा, किसका, तीसरे का सोल्यूशन रहा। इसके बाद चलिए हम लोग बढ़ते हैं प्रश्न नंबर दूसरे का सोल्यूशन जो है कि आपको कैसे करना है। तो इसमें बी में आपके तीन थे, तो बी का, बी में जो तीनों का सोल्यूशन मैं करा चुका हूं। अब चलिए मैं आपको लेकर चलता हूं प्रश्न नंबर दूसरे में। और हाँ, अब ये फार्मूला सब याद रखिएगा किस समय क्या लग रहा है, ठीक है, क्योंकि मैं अब लिखूंगा नहीं, आपका डायरेक्ट मैं सोल्यूशन कराऊंगा। तो चलिए दूसरे का देखिए, ये तो आपको कंप्लीट हुआ, मैं इसको हटा रहा हूं, ठीक है।
तो देखिए क्वेश्चन नंबर दूसरे में आपसे पूछ के रहा है, जरा गौर से समझिएगा। क्वेश्चन नंबर दो देखा है, स्क्रीन पे आपको दिख भी रहा होगा, ठीक है। करिए यदि ए और बी का समांतर माध्य आपका ए का पावर एन प्लस बी का पावर एन पूरे का बट्टा है ए का power n minus one plus B का पावर एन माइनस वन है, तो एन का मान ज्ञात कीजिए। आपको किसका मान निकालना है, एन का मान। देखिए ए और बी के बीच का समांतर माध्य दे रखा है, तो ए पहले ए और बी के पहले बीच का समांतर माध्य हम लोग निकालेंगे। तो ए और बी के बीच का समांतर माध्य होता है A plus B by two होता है ना, आ बराबर करके जितना आपका दिया है समांतर माध्य उतना कर देंगे, आसानी से एन का वैल्यू फाइंड कर लेंगे, ठीक है। तो पहले देखिए क्या दिया है, समांतर माध्य दिया है ना, तो यहां पर हम लोग लिखेंगे क्वेश्चन नंबर दूसरे का, ठीक है, दे रखा है कि ए और बी का समांतर माध्य, समांतर माध्य, आज समांतर माध्य कितना दिया है, देखिए क्वेश्चन में दिया है, समांतर माध्य दे रखा है ए का पावर एन प्लस बी का पावर एन बाटा में ए का पावर एन माइनस वन आप प्लस बी के सर पे एन माइनस कितना वन, ये ना दिया है, तो हर हाल में एन का मान निकालिए। तो हाई तो दे दिया है, ठीक है, लेकिन ए ए और बी के बीच समांतर माध्य वास्तव में होता क्या है, ए और बी के बीच का समांतर माध्य वास्तव में होता क्या है, तो ए और बी के बीच का समांतर माध्य निकालेंगे तो समांतर माध्य इतना दिया है ना, तो ए का पावर एन प्लस बी का पावर एन बाटा में ए का power n minus one plus B का पावर एन माइनस वन, आप बराबर ए और बी के बीच समांतर माध्य का फार्मूला क्या होता है, फार्मूला के बराबर कर दीजिए ए प्लस बी आप बाटा में कितना, ठीक है, क्योंकि हाई तो समांतर माध्य का वैल्यू टोटल दे दिया है, और लेकिन इस समांतर माध्य का फार्मूला क्या होता है ए और बी का, ए प्लस बी बटा में कितना दो, ठीक ना। और हाँ एगो बात और याद रखिएगा, यदि माने दो और अठारह के समांतर माध्य यदि इतना दिया रहता तो ये दो और धन अठारह बटा में कितना दो बराबर ही तना के, समझ में आया ना। तो ये तो दोनों पक्ष बराबर है, क्योंकि समांतर माध्य दोनों दे दिया, एक तो समांतर माध्य का मान दे दिया है, एक समांतर माध्य का फार्मूला जो है उसके बराबर हो जाएगा, क्योंकि ए प्लस बी बटा में क्या होता है टू, और समांतर माध्य का ये वैल्यू दे रखा है। इतना क्लियर है ना। इसके बाद आप क्या कीजिए, तिर्यक मल्टीप्लाई करा दीजिए। तिर्यक मल्टीप्लाई कराएंगे तो यह हो जाएगा टू ए का पावर एन प्लस बी का पावर, बी का पावर क्या हो जाएगा टू एन, इतना ठीक है ना। इसके बाद अब इससे मल्टीप्लाई कराएंगे तो यह हो जाएगा ए के सर पे n minus one into A, फिर ए से इसमें कराएंगे तो प्लस बी के सर पे n minus one into A, ठीक है। अब एक बात याद रखिएगा, जब गुणा करते हैं तो घात जुड़ता है, हाई ए है, हाई ए है ना, एक इससे मैं बढ़ा दे रहा हूं प्लस, फिर बी से करेंगे तो यह हो जाएगा ए के सर पे n minus one into B, आप प्लस, फिर बी से बी में करेंगे तो बी के सर पे n minus one into B, इतना ठीक है। एक बार स्टेप बढ़ा लीजिए, टू ए का पावर एन प्लस बी का power two n equal to A से ए में गुणा करेंगे घात जुड़ता है, इसका वन प्लस वन है तो ये माइनस से घट जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा ए का पावर एन प्लस बी के सर पे हो जाएगा n minus one into A, प्लस ये भी हो जाएगा ए के सर पे एन माइनस वन इंटू क्या हो जाएगा बी। अब बी से बी में गुणा करेंगे तो बी का पावर क्या हो जाएगा एन। सभी को एक तरफ भेज दीजिए, सभी को एक तरफ कर दीजिए। तो यहाँ पर टू है, टू ए के पावर एन पहले एक तरफ कर लीजिए, प्लस बी टू एन, इतना नहीं, घात नहीं है, दो है ना, तो टू ए के सर पे एन प्लस टू बी के सर पे एन माइनस ए के सर पे एन माइनस बी के सर पे n minus one into A minus A के सर पे n minus one into B minus B के सर पे एन is equal to कितना। अब देखिए ए का पावर एन को ए का पावर एन के साथ लेंगे तो ए का पावर एन हो जाएगा, ठीक है ना। अब बी का पावर एन को बी का पावर एन में हल कीजिए तो आपका हो जाएगा कितना, प्लस बी का पावर क्या हो जाएगा एन, दुगो है एगो है तो घटेगा। अब इसके साथ इन दोनों को एक साथ ले लीजिए तो ये आपका हो जाएगा कितना, कहाँ गए भाई ये है ना, तो माइनस बी पहले ए को सजा लीजिए, ए को पहले रख दीजिए, या वही बात हुई, बी के सर पे एन माइनस वन कर दीजिए आई इंटू ए और माइनस ए के सर पे n minus one I into क्या बी, इतना तो ठीक है ना, बराबर किसके हो जाएगा जीरो को। ए वालों को एक साथ लीजिए और जो बी वाले हैं बी वालों को एक साथ लीजिए, ए का पावर एन वालों को एक साथ ले लीजिए। यहां से आपको क्या करना पड़ेगा वो देखिए, ए का पावर एन और इसमें ए है, इसको एक साथ और इसको एक साथ, इतना ठीक है। तो इन दोनों को एक साथ सजा लीजिए तो यह हो जाएगा ए का पावर एन माइनस बी का पावर एन माइनस वन हो जाएगा, ठीक है, आई इंटू ए। फिर इसको सजा लीजिए तो आपका हो जाएगा क्या, माइनस ए के सर पे एन माइनस वन हो जाएगा इंटू बी, और फिर यह हो जाएगा प्लस बी का पावर एन बराबर कितना जीरो। मैं एक बार यहाँ पर फिर लिख देता हूँ इसको, ए का पावर एन और माइनस बी का सर पे n minus one into A, आ, ये हो जाएगा माइनस ए के सर पे n minus one into B और प्लस बी के सर पे एन बराबर कितना, इतना तो ठीक है ना, इतना आपको अच्छी तरह समझ में आ गया है। मैं एक बार मिला लेता हूँ कहीं मिस्टेक ना हो, ठीक है। ए के सर पे ए का power n minus A A B के सर पे n minus one minus A के सर पे n minus one into B और प्लस बी के सर पे एन, ठीक है, इतना तो सही है। अब इनमें से कॉमन लीजिए और इनमें से कॉमन, तो इनमें से कॉमन आप ए कॉमन लेंगे, क्या लेंगे ए, जो कॉमन होता है उसे फिर डिवाइड भी किया जाता है। ए जब कॉमन लेंगे इन दोनों में से, फिर इसको भाग देंगे तो यह हो जाएगा ए का पावर एन माइनस वन। अब कोई कहे सर ए का पावर एन माइनस वन कैसे आ गया, तो वो भी देख लीजिए। देखिए कभी भी जो भी आप कॉमन लेते हैं उससे उनमें फिर डिवाइड किया जाता है, ये तो आपको पता होगा जो संख्या आप कॉमन लेंगे उससे फिर आप भाग देंगे उनमें।
तो इन दोनों में से कॉमन ए है तो फिर ए से इन दोनों में भाग देंगे, तो ए का पावर एन में भाग देंगे कितने से, ए के, तो इसके सर पे वन माना जाएगा, तो ये हर में है तो अंश में ले जाएंगे, तो ए के सर पे एन इंटू ए का पावर कितना माइनस वन होगा, ये प्लस में है तो अंश में जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, और इन दोनों का मल्टीप्लाई कराएंगे तो ए के सर पे हो जाएगा एन माइनस वन। ये, ये डायरेक्ट मैंने यहाँ पर ये लिखा, अब तो समझ में आया, ठीक है। अब इसी तरह से आगे तो ए से ए कट जाएगा, आपका बच जाएगा माइनस बी के सर पे एन माइनस वन, क्लियर है। फिर इनमें से कॉमन आपका बी हो जाएगा, तो वैसे ही बी से बी कट गया, आपका हो जाएगा ए के सर पे एन माइनस वन हो जाएगा, और इसके बाद माइनस से प्लस में माइनस हो जाएगा बी के सर पे, फिर वैसे ही एन माइनस क्या हो जाएगा वन is equal to zero. अब ये तो ठीक है ना, आप समझे ना कि हाई कैसे एन माइनस वन हो गया है, इसमें भाग दिए हैं तो जैसे हम दिया, दिखाए थे यहाँ पे, दोनों में कॉमन देख लीजिए, तो ए के सर पे एन माइनस वन और माइनस बी के सर पे एन माइनस वन, ठीक है, या कोष्टक के बाहर ले लीजिए पहले, इनको इनको एक साथ ले लीजिए तो ए माइनस बी हो जाएगा, और दूसरे कोष्टक में एक कोष्टक वाला तो ए का पावर एन माइनस वन हो जाएगा और माइनस बी का पावर एन माइनस वन बराबर कितना जीरो। अब इसका यदि इसको गुणांक एक माइनस बी को गुणांक मानते हैं तो गुणांक हटाएगा तो इसका बटा लगेगा, अब बटे से जीरो में भाग देंगे तो जीरो कर देगा, यानी कि ए के सर पे हो जाएगा एन माइनस वन और माइनस बी के सर पे n minus one is equal to कितना जीरो। बी को उधर भेज दीजिए तो ये हो जाएगा ए के सर पे एन माइनस वन हो जाएगा is equal to be के सर पे एन माइनस वन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर वन लिख सकते हैं, वहां यहाँ पर वन मान सकते हैं ना। अब इसको इसका बाटा लगाएंगे तो यहाँ पर इंटू वन यानी कि वन से मल्टीप्लाई करें तो इतना ही रह जाएगा ना, तो ये आपका हो जाएगा ए के सर पे n minus one divide by B के सर पे n minus one is equal to कितना हो जाएगा वन। अब इसको क्या लिख सकते हैं, ए बटा में बी, आप पूरे का घात लिख सकते हैं एन माइनस कितना वन is equal to एक जो होता है, देखिए किसी का भी यदि घात जीरो हो तो उसका वैल्यू एक होता है। जब भाई एक हम लोग लिखे हैं, एक लिया गया है तो क्या यह रहा होगा ए बटा में बी, तभी तो आपका घातों का, जब इसका ए बटा में बी है तो इधर जी भी ए बटा में बी कर देंगे तो आसानी से जो है कि घातों का तुलना कर दिया जाएगा। ए बटा में बी का पावर कितना जीरो, यानी कि ए बटा में बी का पावर यदि जीरो रहा होगा ना तो उसका वैल्यू कितना हो जाएगा एक, यानी एक है तो इसको लिख सकते हैं ए बटा में बी का पावर जीरो। या हैजा रहता एक्स बटा में वाई रहता था, हैजा एक्स बटा में वाई का पावर कितना कर देते हैं जीरो। तो अब दोनों का आधार बराबर हो गया, ठीक है, आधार बराबर हो तो घातों की तुलना घातांक के नियम से एन माइनस वन बराबर कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा, तो एन बराबर कितना हो जाएगा वन। ये रहा आपके क्या आंसर, यानी ये, ये जो है आपका आंसर रहेगा। उम्मीद है फ्रेंड्स ये आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, ठीक, आपको डिफिकल्ट हो रहा होगा मल्टीप्लाई करने में और गुणाखंड करने में, ठीक है। तो एक बार फिर से वीडियो को रिवाइज करके देखिए, आपको अच्छी तरह से हर एक चीज़ें समझ में आ जाएगी। और हाँ, अभी तक इसमें आपको क्लियर नहीं है तो नीचे पीडीएफ लिंक दिए गए हैं, पीडीएफ लिंक से भी आप सोल्यूशन देख सकते हैं, वहां पर भी पीडीएफ लिंक में सोल्यूशन आपका कराएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, ये रहा क्वेश्चन नंबर दो का सोल्यूशन। इसके बाद हम आपको लेकर चलते हैं प्रश्न नंबर तीन के तरफ कि प्रश्न नंबर तीन का जो है ये सोल्यूशन आपको कैसे करना है। देखिए प्रश्न नंबर तीन का सोल्यूशन क्या है और कैसे आपको प्रश्न नंबर तीन का सोल्यूशन करना है।
इतना आपको क्लियर हो गया, ठीक है। अब इसके बाद हम लेकर चलते हैं आपको जो है कि इस वीडियो का ये अंतिम क्वेश्चन है, तीसरे प्रश्न पे लेकर चलते हैं। तीसरा प्रश्न बहुत ही सिंपल है, ठीक है ना। देखिए उसमें क्या क्या दिया है प्रश्न नंबर तीन में। सबसे पहले आपको हर एक जो है कि जो भी वैल्यू दी गई है उनका पहले समांतर माध्य आप निकालेंगे, फाइंड करेंगे, इसके बाद जो है कि हम लोग आसानी से हल कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम। आ, दिया है कि यदि एक्स वाई जेड समांतर श्रेणी में है, दे रखा है कि यदि एक्स वाई जेड समांतर श्रेणी में है, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, यहाँ मैं एक बार लिख दे रहा हूं कि यदि एक्स वाई जेड समांतर श्रेणी में है, समांतर श्रेणी में, यदि एक्स वाई जेड समांतर श्रेणी में है तो आपको ये फाइंड करना है ना कि एक्स वाई जेड यदि समांतर श्रेणी में है और कह रहा है कि एक्स वाई का समांतर माध्य आपका ए है, एक्स तथा वाई का समांतर माध्य आपका ए दे रखा है और वाई और जेड का समांतर माध्य आपको बी दे रखा है। देखिए एक्स और वाई का समांतर माध्य दे रखा है और वाई और जेड का समांतर माध्य दे रखा है, लेकिन एक्स और जेड का समांतर माध्य नहीं दिया। तो पहले एक्स और जेड का समांतर माध्य आप लोग निकाल लीजिए। इसके बाद करें तो सिद्ध कीजिए कि ए बी का समांतर माध्य वाई होगा। आपको सिद्ध करना है कि जो ए और बी का समांतर माध्य निकालेंगे, ए और ए और, ठीक है, आपको सिद्ध करना है कि ए और बी का समांतर माध्य ना, तो ए और बी का समांतर माध्य, समांतर माध्य वाई होगा, यही ना आपको सिद्ध करना है। तो देखिए तीनों से पहले निकाल लीजिए। तो इसके बाद देखिए क्या क्या आपका वैल्यू क्वेश्चन में दे रखा है, एक्स वाई का समांतर माध्य दे रखा है, वाई जेड का समांतर माध्य दे रखा है, लेकिन एक्स और जेड का समांतर माध्य नहीं दिया है। तो पहले एक्स और जेड का समांतर माध्य निकालिए। तो यहां पर लिखेंगे आप एक्स और जेड का समांतर माध्य। तो देखिए एक्स और जेड का समांतर माध्य क्या है, वाई है ना, तो पहले उस पर भी निकाल लीजिए कि, कि एक्स और जेड का जो समांतर माध्य है आपका वाई है। लिखेंगे एक्स और जेड का समांतर माध्य, समांतर माध्य। तो समांतर माध्य का फार्मूला होता है x plus Y, यानी कि पहला जिसका जिसका निकालेंगे उसका योग डिवाइड बाई कितना, दो। लेकिन x और z के बीच जो है कौन है, y, तो इसका समांतर माध्य y हो गया बराबर x plus y divide by two. यहां से मल्टीप्लाई करा देंगे तो यह हो जाएगा x plus y, ठीक है, is equal to x plus y नहीं z है ना, मिस्टेक हुआ, यह z है, y नहीं है z है, और ये मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो जाएगा? टू वाई। समीकरण नंबर कितना बन गया? एक, ठीक है। क्योंकि आपका दे रहे तीन तीन वैल्यू आपके दिए गए, इसमें तीन मान एक्स वाई जेड दिया है, तो एक्स और जेड के बीच में जो है कौन सा है? वाई है ना। तो एक्स और वाई, सॉरी एक्स और जेड का समांतर माध्य निकालेंगे तो x plus z divide by कितना होगा? दो। समांतर माध्य का फार्मूला आपका होता है a plus b by two होता है ना, उसी से निकाले हैं। लेकिन हम लोग देख रहे हैं कि एक्स और जेड में कौन है? वाई है, तो वाई आपका हो गया माध्य, मध्य वाला पद वाई हो गया बराबर एक्स प्लस जेड बटा में दो, तिर्यक गुणा किए हैं तो आपका मिला है x plus z is equal to कितना? टू वाई। ये आपका समीकरण नंबर कितना बना? एक। अब इसके बाद जो प्रश्न में कह रहा है उसके अनुसार हम लोग चलेंगे। प्रश्न में दिया है कि एक्स, एक्स तथा वाई का समांतर माध्य। अब देखिए एक्स और वाई का समांतर माध्य, समांतर माध्य, तो x और y का समांतर माध्य निकालेंगे तो x प्लस वाई बटा में कितना हो जाएगा? दो। लेकिन क्वेश्चन में x और y का समांतर माध्य कितना दे रखा है वो देखिए, दे रखा है कि x प्लस वाई का समांतर माध्य जो है दे रखा है a, कितना दे रखा है? A, तो a बराबर आपका हो जाएगा x प्लस वाई बटा में कितना? दो। ये आपका रहा समीकरण नंबर कितना, समांतर माध्य दिया है तो a रख दीजिए समांतर माध्य की जगह पर, दोनों का योग, तो ये a का मान निकल गया, यानी a बराबर हो जाए x प्लस वाई बटा में टू, या ऐसे भी कर सकते हैं x प्लस वाई बटा में टू is equal to a, जो समांतर माध्य दिया है उसके बराबर आप कर सकते हैं, या इसको पहले भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद आगे क्वेश्चन में दे रखा है कि y और z का समांतर माध्य। इसके बाद तीसरा दे रखा है y और z का समांतर माध्य, y और z का समांतर माध्य बराबर आपका हो जाएगा फार्मूला, फिर फार्मूला के अनुसार y और z का दे रहा है तो y प्लस कितना z डिवाइड बाई कितना हो जाएगा दो, और y और z का समांतर माध्य कितना दे रखा है क्वेश्चन में, b दे रखा है, तो ये हो जाएगा b बराबर हो जाएगा y plus z divide by कितना दो। ये रहा आपका समीकरण नंबर कितना तीन। तो तीन वैल्यू तो हम लोग फाइंड कर लिए, लेकिन आपको जांच करना है ये कि जांच करके बताइएगा कि a और b का जो समांतर माध्य है आपका y होगा। हर हाल में आपको सिद्ध करना है ना, a और b का समांतर माध्य आपका y होगा, यानी कि a और b का जो समांतर माध्य निकालते हैं आपका y होगा कि नहीं। तो तुरंत यहाँ पर रख लीजिए, लिखिएगा कि a और b का समांतर माध्य बराबर a प्लस बी बटा में क्या टू। आपको जांच करना है कि y आंसर आएगा। देखिए एक बात याद रखिएगा, कोई भी चीज आपको जो सिद्ध करने के लिए दिया जाता है समझ जाइएगा कि वही आपको आंसर फाइंड करना है, यानी कि वही आपको आंसर लाना है। तो आपका यदि आंसर जितना सिद्ध करने के लिए दिया जा रहा है वो आंसर यदि आ जाता है तभी आपका सिद्ध हो जाएगा। तो हमको आंसर हर हाल में कितना लाना है वाई, यदि हमारा आंसर वाई आ जाता है तो आपका आसानी से सिद्ध किया जाएगा, यानी कि वही आपको सिद्ध करना था। अब ए और बी का मान चाहिए तो ए और बी का, ए और बी का वैल्यू पता है, तो ए का मान कितना है एक्स प्लस वाई बटा में दो, बी का मान कितना है वाई प्लस जेड बटा में कितना है दो, पूरे का बटा लगा लीजिए दो। देखिए इसका भी दो इसका भी दो, तो अंशों को जोड़ दीजिए, तो x plus y plus y plus कितना जेड बटा में हर समान है तो सिर्फ दो हो जाएगा। अब पूरे का बटा ये कितना है दो, इतना क्लियर है ना? X और z को एक साथ कर दीजिए, यानी x plus Z, और y y कितना हो जाएगा? टू वाई। अब पूरे का बटा इसका हर एक मानेंगे, भिन्न को पलटेंगे, दो दूनी के चार हो जाएगा। एक बात जरा गौर से देखिएगा यहाँ पे, यहाँ पर है x plus Z ना, तो x plus Z का वैल्यू हम लोग का फाइंड किए हैं, समीकरण नंबर वन से पता कर लिया गया है कि x plus जो z है आपका टू वाई है, तो x plus Z की जगह पर आप रखेंगे टू वाई प्लस क्या two y divide by four, यानी कि दो दो कितना हो जाएगा चार, यानी कि हो जाएगा चार वाई बटा में कितना चार, चार से चार कटा दीजिए कितना हो गया वाई। क्या हमारा आंसर वाई आया या नहीं आया? आंसर वाई आया ना, तो यही आपको सिद्ध हुआ कि जो x plus यानी कि जो a और b का जो माध्य होगा आपका कितना होगा y। यही जांच करने के लिए कह रहा था कि जांच करके हमें बताइए ये कि जो a और b का आप मान निकालेंगे आपका कितना होगा y होगा। तो हमारा आंसर y आया। यदि आपका आंसर x आ जाता तब तो आपका प्रोसेस गलत हो जाता, आपका जांच नहीं हो पाता, लेकिन आपको हर हाल में y लाना है तो आपका आया कितना y, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये रहा आपके जो है प्रश्न नंबर तीन के जो है प्रश्नों का सोल्यूशन, जो कि आपको कुछ बेसिक चीज़ें भी बताया गया था स्टार्टिंग में, और इसके बाद जो है कि एक से लेकर जो है तीन तक के प्रश्नों का सोल्यूशन भी बताया गया था, जिसमें प्रश्न नंबर जो है पहले में ए भी था, जिसमें ए में आपके दो क्वेश्चन थे, इसके बाद बी में आपके तीन क्वेश्चन थे, और इसके बाद दूसरा नंबर और आपका तीसरा नंबर बताया गया। लगभग आपके पाँच और छः क्वेश्चनों का सोल्यूशन मैं करा चुका हूँ। और हाँ, आपको यदि वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, और हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जुड़ जाएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा ताकि जब भी वीडियो आपके लिए अपलोड की जाए आपको समय से नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।